नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का स्वागत अभिनंदन दीपावली के इस एपिसोड में हमारे चैनल पर। इस भौतिक मानवीय जीवन में से लक्ष्मी का प्रभुत्व छोड़ दें तो शेष रह जाता है शून्य, और लक्ष्मी है कि चिर युवा और चंचला होने के कारण एक जगह रुकती ही नहीं। चाणक्य ने ठीक ही कहा है कि निर्धनता आज के युग का सबसे बड़ा अभिशाप है। कैसी विचित्र स्थिति है कि शुक्र दैत्य गुरु है और बृहस्पति देव गुरु है। इसमें शुक्र संपत्ति का भोग व गुरु धन प्राप्ति का कारक है, लेकिन दोनों परस्पर शत्रु हैं। दोनों की श्रेष्ठता हो तभी व्यक्ति धनोपार्जन कर उसका भोग और संग्रह कर सकता है, आनंद कर सकता है। जन्म कुंडली में उक्त दोनों ग्रह अर्थात बृहस्पति व शुक्र दिनपति सूर्य व दिशानाथ चंद्रमा से अच्छा संबंध करते हो, अर्थात इनके साथ हो, युति हो या दृष्टि में हो, तो व्यक्ति जीवन में यथेष्ट मात्रा में धन संग्रह करता है। और इसी कारण से शुक्र चंद्र साथ में हो तो लॉटरी योग, बृहस्पति और चंद्रमा साथ में हो तो गजकेसरी योग बनते हैं। बारह ही लग्न है, बारह लग्न में से वृषभ लग्न, कन्या लग्न और मकर लग्न में जो भी जातक उत्पन्न होता है उनमें धन प्राप्त करने की इच्छा और लालसा दूसरे लग्न में उत्पन्न व्यक्तियों से ज्यादा होती है, अधिक होती है, लेकिन ये खर्च करना नहीं जानते। मकर लग्न में उत्पन्न व्यक्ति परोपकार और यशोपार्जन के लिए कम से कम धन खर्च तो कर ही लेता है। मिथुन लग्न, तुला लग्न और कुंभ लग्न में उत्पन्न जातक का आकर्षण धन के प्रति होता है। वे मितव्ययी तो होते हैं परंतु कृपण नहीं, अतः कम बहुत खर्च करेंगे लेकिन एकदम गरीबी में नहीं रहेंगे। मेष लग्न, सिंह लग्न और धनु लग्न में जातक जो उत्पन्न होते हैं जीवन में हर भौतिक इच्छा पूर्ण करना चाहते हैं, वे ऐश्वर्यपूर्ण जीवन व्यतीत करना चाहते हैं, वे धन का साथ जीवन व्यतीत करने का मुख्य साधन मानते हैं। सिंह लग्न का व्यक्ति इनमें सबसे आगे रहता है। चंद्रमा चलायमान, चंचल व भावुक ग्रह है, अतः कर्क लग्न में उत्पन्न व मेष राशि अतः मंगल की राशि मेष राशि हो या वृश्चिक राशि हो, मीन राशि हो, उनमें उत्पन्न जो भी व्यक्ति होंगे वे अत्यंत भावुक होते हैं। इनमें धन संग्रह करने की तीव्र आकांक्षा होती है। शुक्र भोग, भौतिक सुख, संपत्ति, विलासिता, ऐश्वर्य, आनंद, इन सब का सूचक ग्रह है और बृहस्पति धन संपदा प्राप्ति का कारक है। तो ये तो रही ग्रहों की बात, लग्न की बात और उसमें से कुछ राशियों की बात। अब मैं प्रत्येक लग्न के अनुसार उनके धन और स्मृति के योग स्पष्ट कर रहा हूं। हर लग्न से सिर्फ दो दो योग ही बता रहा हूं और उसके साथ में कुंडलियां भी स्पष्ट कर रहा हूं, जिससे आपको एक आइडिया लगे कि आपकी कुंडली में तो वो योग नहीं है।
यदि आपकी कुंडली में, आपके बच्चों की कुंडली में, ठीक, आपकी बेटे बहू की कुंडली में, दामाद की कुंडली में यदि हो तो आप कम से कम उन्हें समय पर बतला सकते हैं ताकि वो उस और प्रयास करके अपने आप को और ज़्यादा धनवान और ज़्यादा कर्मशील और ज़्यादा आनंददायक जीवन यापन करने के साधन बना सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेष लग्न की। मेष लग्न हो, लग्नेश मंगल, साथ साथ कर्मेश शनि, भाग्येश गुरु, सभी पांचवें भाव में हो, अर्थात अर्थात सभी का त्रिकोण भाव में हो, पंचम भाव में हो। पंचम भाव जो कि दैनिक आमदनी का भी होता है, एप्लीकेशन का भी होता है, संतान का भी होता है, बुद्धि का भी होता है, विद्या का भी होता है। पंचम भाव को महालक्ष्मी योग के लिए ही माना जाता है। पांचवें भाव में यदि तीनों ग्रह होंगे तो जातक लखपति जरूर बनेगा। अतः जब ये योग बने थे, जब लाख शब्द बोलने पर जबान सूख जाती थी, उस समय यह लिखा हुआ है लक्षाधिपति बनता है, लाखों का अधिपति बनता है। मेष लग्न में ही दूसरा योग, मेष राशि स्थित लग्न की कुंडली में सूर्य स्वराशि का हो, अर्थात मेष राशि में पंचम भाव, फिर वापस त्रिकोण भाव में सूर्य स्वराशि का होगा। बृहस्पति चंद्रमा की युति ग्यारहवें भाव में हो, पांचवें भाव को जो भाव देखता है वो इलेवेंथ हाउस है। सूर्य भी यहाँ पर बृहस्पति और चंद्रमा को देखेगा और बृहस्पति और चंद्रमा भी वापस सूर्य को देखेंगे। तो इस प्रकार से यह लाभ भाव और पंचम भाव दोनों का दृष्टि संबंध होने से जातक लक्ष्मीवान होता है। अब बात करते हैं वृषभ लग्न की। बुध और शनि सेकंड भाव, सेकंड भाव धन भाव का होता है। बुध और शनि द्वितीय भाव में हो तो धन प्राप्ति होती है। एक और योग है, शुक्र मिथुन राशि का हो, बुध मीन राशि का हो, बृहस्पति सेवंथ हाउस में हो तो जातक को यकायक रुपए पैसे की प्राप्ति होती है, अर्थात अकस्मात धन प्राप्ति होती है। आइए बात करते हैं मिथुन लग्न की। भाग्य भाग्य भाव में बैठ करके बुध से युति करे तो रुपए पैसे की प्राप्ति का जबरदस्त योग होता है, शानदार योग होता है। मिथुन लग्न में दूसरा योग है कि द्वितीय उच्च स्थान में बैठा हो, अर्थात द्वितीय होगा यहाँ पे चंद्रमा, चंद्रमा उच्च स्थान में बैठा हो अर्थात ट्वेल्थ हाउस में हो तो व्यक्ति को प्रेतक धन संपत्ति की प्राप्ति होती है। अर्थात व्यक्ति कितना भी गरीब हो लेकिन प्रेतक धन संपत्ति मिलने से व्यक्ति अपने जीवन में लखपति बन जाता है, धनपति बन जाता है।
आइए अब बात करते हैं कर्क लगन की। तो कर्क लगन में बृहस्पति शत्रु भावस्थ हो तथा केतु से युति करे तो जातक बहुत ऐश्वर्यवान, योग्य व राजनीति में धन कमाने वाला होता है। एक और स्थिति है कर्क लगन में, तो कर्क लग्न की कुंडली में शुक्र बारहवें भाव में या दूसरे भाव में हो तो जातक धनवान होता है। अब बात करते हैं सिंह लगन की। सिंह लग्न में शुक्र बलवान होकर के चतुर्थ भावेश के साथ में अर्थात चतुर्थेश के साथ में चतुर्थ भाव में हो तो जातक को आजीवन सुख प्राप्त होता रहता है। एक और योग है, शुक्र सूर्य के नवांश में हो तो जातक ऊन, दवा, घास, धान, सोना या हीरे जवाहरात, मोती आदि के व्यापार से शानदार उपार्जन करता है, अर्थात रुपया पैसा इतना कमाता है कि उस व्यक्ति को धनवान बोला जा सकता है। आइए बात करते हैं कन्या लग्न की। शुक्र व केतु दूसरे भाव में हो तो व्यक्ति धनी होता है तथा आकस्मिक ढंग से धन की प्राप्ति होती है। एक और योग है कि चंद्रमा दसवें भाव में मिथुन राशि का हो, दसवें बुध लग्न में हो तथा भाग्य शुक्र द्वितीय स्थान में हो तो जातक धनवान, भाग्यवान व उच्च पदाधिकारी होता है। आइए अब बात करते हैं तुला लग्न की। शुक्र यदि केतु सहित द्वितीय भाव में हो तो जातक को निश्चित ही लक्षाधिपति बना देता है, लखपति बना देता है। एक और योग है, जन्म का लग्न तुला हो तथा राहु, शुक्र, मंगल, शनि सभी ग्रह, चारों ग्रह बारहवें भाव में हो अर्थात कन्या राशि में हो तो जातक को कुबेर से भी अधिक या कुबेर के समकक्ष संपत्ति वाला माना जाता है। वृश्चिक लग्न, वृश्चिक लग्न में बृहस्पति व बुध पंचम स्थान में हो तथा चंद्रमा ग्यारहवें भाव में हो तो जातक करोड़पति होता है। एक और योग लेते हैं कि चंद्रमा और गुरु और केतु तीनों ग्रह नवम भाव में हो तो विशेष भाग्योदय होता है। चंद्रमा भाग्य से गुरु के साथ में स्थित हो तो गज केसरी योग बनाता है। गुरु अपनी उच्च राशि में भी होता है जो कि धनेश है। इस प्रकार इस योग से व्यक्ति जबरदस्त रूप से धनवान बनता है। आइए अब बात करते हैं धनु लग्न की। बृहस्पति और बुध दोनों लग्न में हो, सूर्य और शुक्र द्वितीय भाव में हो, मंगल और राहु षष्ठम भाव में हो तथा शेष तीन ग्रह अलग अलग कहीं पर भी हो तो भी व्यक्ति आजीवन जिंदगी में सुख भोगता है।
अब बात करते हैं दूसरे योग की कि चंद्रमा आठवें भाव में हो, कर्क राशि में सूर्य हो, शुक्र और शनि स्थित हो, अतः कर्क राशि में सूर्य, शुक्र और शनि तीनों स्थित हो तो व्यक्ति विख्यात शिल्प आदि कोई न कोई आर्ट में, कोई न कोई कला में वो जानकार होता है, दुबला पतला सा होता है लेकिन शरीर बहुत मजबूत होता है, अनेक संतानों से युक्त होता है लेकिन निरंतर संपत्तिवान बना रहता है। अब बात करते हैं मकर लग्न की। तो मकर लग्न में चंद्रमा व मंगल एक साथ में कोई भी त्रिकोण में बैठे हुए हों, फर्स्ट, फोर्थ, सेवन और टेंथ इन भावों को केंद्र बोलते हैं, या पांचवें और नौवें त्रिकोण भाव में हो, कोई भी कुंडली में फर्स्ट हाउस, फिफ्थ हाउस और नाइन्थ हाउस त्रिकोण माना जाता है। फर्स्ट हाउस को केंद्र भी बोलते हैं, फर्स्ट हाउस को त्रिकोण भी बोलते हैं। तो पांचवें और नौवें भाव अर्थात त्रिकोण में भी कहीं भी चंद्रमा मंगल हो या सेकंड हाउस और इलेवेंथ हाउस में कहीं हो तो भी व्यक्ति जातक जो भी होता है इस कुंडली का मालिक वो धनवान होता है। सिर्फ दो ग्रह चंद्रमा और मंगल केंद्र में हो, त्रिकोण में हो या सेकंड हाउस या लाभ भाव में हो तो व्यक्ति धनवान होता है। आइए अब बात करते हैं दूसरे योग की। धनेश तुला राशि में और लाभेश मंगल मकर राशिगत अतः लग्न में हो तो जातक धनवान होता है। ये वो योग हैं जो सैकड़ों बार नहीं हजारों बार परखे गए हैं और हर बार ये योग सही निकले, अर्थात इन योग का आपकी कुंडली में होना ही धनवान होने की गारंटी है। आइए बात करते हैं कुंभ लग्न की। दसवें भाव में अर्थात वृश्चिक राशि में चंद्रमा शनि का अर्थात दोनों का योग हो तो वह व्यक्ति कुबेर के समान ऐश्वर्य संबंध संपन्न होता है, अर्थात वैसा साधन संपन्न उस व्यक्ति के पास में होता है जैसा कि भगवान कुबेर के पास में था। एक और योग है, कुंभ लग्न हो, शनि लग्न में स्वराशि का स्थित हो, मंगल की आठवीं दृष्टि शनि पर हो तो राज राजेश्वर योग होने से जातक पूर्ण रूप से संपन्न, सुखी, धनवान और दीर्घायु होता है। ये इसके अंदर एक खास बात और है कि संपन्न, सुखी, धनवान होना तो फिर भी देखा गया है, लेकिन उसके साथ में दीर्घायु भी हो कि आपकी जितनी आयु है एक सामान्य आयु से कहीं ज्यादा आयु तक आप सारे सुख भोगते रहें। आइए अब बात करते हैं आखिरी लग्न मीन लग्न। यदि दूसरे भाव में चंद्रमा और पांचवें भाव में मंगल हो तो मंगल की दशा में व्यक्ति को श्रेष्ठ धन लाभ होता है। एक और योग है, बृहस्पति छठे भाव में हो, शुक्र आठवें भाव में हो, शनि बारहवें भाव में हो और चंद्रमा और मंगल ग्यारहवें भाव में हो तो उच्चाति उच्च मतलब अच्छे से अच्छा धनदायक योग बनता है कुंडली में।
तो ऐसा व्यक्ति कुछ भी काम करे तब भी वह व्यक्ति धनवान जरूर बनता है, और अच्छे से अच्छा काम करे तो तो अच्छे से अच्छा धनवान बन सकता है, अर्थात सेठ का सेठ जो होता है, धन्ना सेठ, वो बन सकता है। तो अब आपकी बारी है, इस एपिसोड देखने के बाद में अपनी कुंडली में, अपने परिवार वालों की कुंडली में आपने चेक करना है कि क्या ऐसा योग है या नहीं है, और यदि ऐसा योग है तो उनकी उनकी कुंडलियां आपको किसी अच्छे ज्योतिषी से चेक करवानी चाहिए। क्या उनको कोई अच्छी दशा आने वाली है, क्या उनको कोई रत्न पहनाने से, कोई पूजा पाठ करने से, कोई और उपाय करने से उनके धन योगों को पंख लग सकते हैं, चार चांद लग सकते हैं कुंडली में। तो ऐसा उपाय जरूर करना चाहिए, क्योंकि यदि परिवार में एक व्यक्ति भी धनवान बन जाता है तो दूसरे सभी को उस लाइन में लगा सकता है। निर्णय आपको करना है। धन का योग भी आपकी कुंडली में होगा, धनवान भी आपने बनना है, आपकी ज़िंदगी अच्छी हो, हमारी यही कामना है कि आपको ज्योतिष का अच्छे से अच्छा योग प्राप्त हो और आप अपने जीवन में सुखी बन जाएं, और आपके साथ साथ आपका परिवार भी आपके साथ में सुख, समृद्धि, शांति, इन सब की बगिया में नहाए। आपको ये एपिसोड कैसा लगा? हमेशा की तरह एक ही बात मैं कहना चाहता हूं कि अपना जो भी मंतव्य हो, जो भी आपकी धारणा हो, जो भी आपके मन में हो, वो ज़रूर लिख डालिए, ज़रूर हमको बताइए। अपने सुझाव जो भी हैं वो हम तक भी पहुंचाइए, जिससे हम इस एपिसोड को, आपके चैनल को और अच्छा बनाना चाहते हैं, अच्छे से अच्छा बनाना चाहते हैं, ताकि आपका जो मापदंड है उस पर खरे उतरें। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना, अपने परिवार वालों का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को हमारा नमस्कार, शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।
जीवन के अभाव, अशांति, कलेश को नहीं मिटा सकती? जी हाँ, मिटा सकता है। यदि आपको भी आशीर्वाद मिल जाए, ईश्वर का मार्गदर्शन मिल जाए, गुरु का सहयोग मिल जाए, दिव्य शक्तियों का, प्रभावशाली मंत्रों का और विलक्षण सामग्रियों का, तो आप भी बदल सकते हैं अपना जीवन इस दीपावली पर पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ। साक्षात मां लक्ष्मी को आमंत्रित करें इस अमूल्य अक्षय लक्ष्मी कुबेर कलश के माध्यम से और प्राप्त करें समृद्धि, शांति, सुख, सफलता पूरे वर्ष भर। इस कलश में समावेश है 27 विलक्षण सामग्रियों का। इन एक एक सामग्री को मंत्र जाप, अनुष्ठान, प्राण प्रतिष्ठा से जागृत किया है पंडित श्रीमाली जी के सानिध्य में विद्वान कर्मकांडी पंडितों द्वारा, ताकि आपको मिले अथाह धन, यश, कीर्ति, वैभव। तो देर किस बात की, एक क्षण भी व्यर्थ गवाए बिना आज ही अभी ऑर्डर करें दीपावली पैकेट का और इस बार रोक ही ले मां लक्ष्मी को चिरकाल तक के लिए।